जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आइए इस वीडियो में हम बात करते हैं दोस्तों Lucknow university के BEd first year first semester का first subject philosophical and sociological perspective of education का सेकंड यूनिट। और सेकंड यूनिट में दोस्तों आपका कंप्लीटली तीन टॉपिक है, मतलब तीन पॉइंट है। इस पॉइंट को समझिए। पहला हमारा पॉइंट है दोस्तों शिक्षा दर्शन यानी कि एजुकेशन Philosophy. इसमें आपको जानना है, जो आपसे सवाल पूछे जाते हैं वो यहीं से पूछे जाते हैं कि आप Philosophy से क्या समझते हैं, एजुकेशन Philosophy से क्या समझते हैं, एजुकेशन और Philosophy में क्या संबंध है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों कि शिक्षा और दर्शन में क्या संबंध है, ये कई बार सवाल पूछा जाता है। तो ये पहला टॉपिक जो है दोस्तों वो आपका एजुकेशन Philosophy से पूछा जाता है। दूसरा सवाल आपसे पूछा जाता है दोस्तों इन्हीं के आधार पे, जैसे गांधी जी का शिक्षा दर्शन, स्वामी विवेकानंद जी का शिक्षा दर्शन, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का शिक्षा दर्शन, जॉन डेवी का एजुकेशन Philosophy, तो ये कुछ दार्शनिक रहे हैं, शिक्षा शास्त्र रहे हैं, उनकी शिक्षा दर्शन के बारे में पूछा जाता है। तो दूसरा पॉइंट ये हो गया। तीसरा दोस्तों जो, जो आदर्शवाद, जो हमारे फेमस वाद हैं जिसको इज्म कहते हैं, like idealism, naturalism, realism, pragmatism, तो चार मुख्यतः वाद हैं, आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद और यथार्थवाद। इन चार वादों में से पूछा जाता है। तो कंप्लीट इस दो यूनिट में से ये सवाल आता है। तो हम यहाँ पे क्या-क्या देखेंगे, सबसे पहले तो हम देखेंगे शिक्षा दर्शन के बारे में, शिक्षा दर्शन क्या होता है, शिक्षा और दर्शन में संबंध क्या होता है, शिक्षा और दर्शन की अर्थ परिभाषा, इन सारी चीज़ों को देखेंगे। तो बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं दोस्तों शिक्षा दर्शन। देखिए शिक्षा दर्शन जब आपको एग्जाम में पूछेगा तो आप आसानी से लिखिएगा, लेकिन शिक्षा दर्शन को समझने से पहले आपको एक वर्ड समझना होगा कि दर्शन किसे कहते हैं। ठीक है, दर्शन किसे कहते हैं। आप सबको पता होगा कि दर्शन को दोस्तों हम अंग्रेजी में कहते हैं Philosophy. ठीक है, Philosophy ग्रीक शब्द से बना है जिसको हम कहते हैं फिलोस तथा सोफिया, इन दो शब्दों से बना है। फिलोस का अर्थ होता है दोस्तों प्रेम अथवा अनुराग, मतलब प्रेम, और सोफिया का अर्थ होता है ज्ञान, मतलब ज्ञान से प्रेम। ठीक है, ज्ञान से प्रेम, इसको Philosophy कहते हैं। इस प्रकार Philosophy अर्थात दर्शन का शाब्दिक अर्थ ज्ञान, अनुराग अथवा ज्ञान का प्रेम है। ज्ञान तथा सत्य की खोज करना तथा उसके वास्तविक स्वरूप का प्रयोग करने वाले व्यक्ति को दार्शनिक कहा जाता है। अब ज्ञान से प्रेम का मतलब यह हुआ दोस्तों कि आपको हर एक चीज़ के बारे में जानना, एक अलग विजन रखना, एक अलग दर्शन रखना, एक अलग सोच रखना, एक सत्य की खोज करना, वास्तव में यही दर्शन कहलाता है। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। हम इस संसार में आए, क्यों आए, हमारा अस्तित्व क्या है, हमें किसने बनाया, ईश्वर कौन है, इस संसार को किसने बनाया, इस संसार का निर्माण कैसे हुआ, ये सारी सोच जो होती है दोस्तों ये दार्शनिक सोच होती है, आपका दर्शन, आपकी सोच होती है। इसी चीज़ को आपको यहाँ पे पढ़ना है। तो दर्शन का मतलब, जब भी दर्शन, you know, दर्शन मतलब आपने अक्सर सुना होगा कि अरे बड़े दिनों बाद आज दर्शन दिए, दर्शन दिए मतलब दिखाई दिए, मतलब आपका नज़रिया क्या है, आपकी सोच क्या है, आपका देखने का नज़रिया क्या है, इसी को हम दर्शन कहते हैं। अब हमारा यहाँ से पॉइंट शुरू होता है कि शिक्षा दर्शन क्या होती है। सवाल क्या है भाई, शिक्षा दर्शन क्या है। तो आइए ज़रा देखते हैं कि शिक्षा दर्शन क्या है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों शिक्षा दर्शन का अर्थ क्या होता है। साधारण अर्थ में शिक्षा पद्धति दर्शन का ही एक शाखा होता है।
शिक्षा दर्शन ना दर्शन की एक ब्रांचेज होती है, एक शाखा होती है, जिसमें दार्शनिक सिद्धांतों का प्रयोग शिक्षा के संबंध में होता है। समझ में आ गई बात? जो हमने सोच, जो नजरिया, जो दृष्टिकोण की बात करी ना, उसका प्रयोग आपको शिक्षा में करना है। शिक्षा दर्शन शिक्षा से संबंधित विचारों पर विचार करता है और उनके समाधान के लिए दार्शनिक अर्थात चिंतनपूर्ण एवं निर्णात्मक दृष्टि से प्रयत्न करता है। अब यहाँ पे ज़रा आपको समझना पड़ेगा, शिक्षा दर्शन क्या करता है भाई? शिक्षा संबंधित विचारों पर विचार करता है। अब जैसे महात्मा गांधी जी ने कहा था कि सात से चौदह साल के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जानी चाहिए, या फिर किसी ने भी कहा होगा, जैसे आर टी एक्ट दो हज़ार नौ में हमसे कहा गया कि आप क्या करेंगे, कक्षा आठवीं तक के बच्चों को आपको मुफ्त एजुकेशन, ये सरकार की जिम्मेदारी। ये क्यों आया भाई? क्योंकि हमने सोचा, हमने जाना कि शिक्षा को हमें यहाँ पे लागू करना है। कोई भी कैसे करता है, तो यही दार्शनिक जो है ना दोस्तों, ये हमारा दर्शन जो हमारी सोच है उसको शिक्षा में ला देना। समझ में एक बात? दार्शनिक जो सिद्धांत है उसको शिक्षा में लेकर आना ही शिक्षा दर्शन कहलाता है। जैसे हम दार्शनिक ये सोचते हैं कि हम समाज में सबको शिक्षित कर दें या फिर हम समाज को सबको शिक्षा दे दें तो हमारा देश मजबूत हो जाएगा। अब इसी दर्शन को हम क्या करेंगे, शिक्षा में लागू कर देंगे। कहने का मतलब है दोस्तों, शिक्षा दर्शन के बारे में अगर आपसे पूछे तो बस इतना जरूर लिखिएगा कि दार्शनिक सिद्धांतों का शिक्षा में प्रयोग क्यों करना भाई? इसलिए करना कि दर्शन शिक्षा के संबंधित जो भी विचार हैं उस पर विचार करें, शिक्षा को और बेहतर बनाएं, शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करें, शिक्षा से हमारे देश को मजबूत बनाएं। तो दार्शनिक सिद्धांत, जो भी दर्शन के सिद्धांत है, दर्शन के थियरी है, दर्शन के प्रिंसिपल हैं, उनको शिक्षा में प्रयोग करना ही शिक्षा दर्शन कहलाता है। चलिए अब आइए, शिक्षा दर्शन शिक्षा शास्त्र की वह शाखा है जिसमें शिक्षा के संप्रत्ययों, कॉन्सेप्ट, उद्देश्य, पाठ्यक्रम, शिक्षण विधियां एवं शिक्षा संबंधित अन्य समस्याओं का संदर्भ में विभिन्न दार्शनिक एवं दार्शनिकों एवं दार्शनिक संप्रदायों के विचार का आलोचनात्मक अध्ययन किया जाता है। समझ में आ गई बात? शिक्षा दर्शन क्या है भाई? शिक्षा दर्शन में हम शिक्षा के क्या करते हैं, शिक्षा के कॉन्सेप्ट, शिक्षा के उद्देश्य, शिक्षा के पाठ्यक्रम, शिक्षण की विधियां, शिक्षा संबंधित सभी समस्याओं का दार्शनिक विचार करते हैं, उसमें सोच विचार करते हैं, आलोचनात्मक भी करेंगे। ऐसा क्यों, ऐसा होना चाहिए, क्यों ऐसा नहीं, तो हम किस पे क्या करेंगे, शिक्षा के संप्रदाय, मतलब हर एक प्रकार के शिक्षा के कॉन्सेप्ट, शिक्षण विधियाँ, शिक्षा मेथड, शिक्षा पाठ्यक्रम, हर एक प्रकार को हम क्या करेंगे, दार्शनिक रूप से उस पर सोच विचार करेंगे। यही क्या कहलाता है भाई, शिक्षा दर्शन कहलाता है। समझ में आ गई बात? बहुत अच्छा। चलिए हाँ भाई, शिक्षा दर्शन के कार्य देख लेते हैं भाई, क्या क्या कार्य करता है शिक्षा दर्शन। आइए, विभिन्न दार्शनिक दृष्टिकोण के आधार पर मनुष्य और उसकी शिक्षा के स्वरूप की व्याख्या करना और शिक्षा के वास्तविक स्वरूप को समझने में सहायता करना। जब आप शिक्षा के संप्रदायिक कॉन्सेप्ट पे विचार करेंगे तो आपको एक रिजल्ट निकलेगा। क्या रिजल्ट निकलेगा भाई? कि शिक्षा के स्वरूप की आप व्याख्या करेंगे, ठीक है, और शिक्षा के वास्तविक स्वरूप को समझेंगे कि शिक्षा का वास्तविक स्वरूप क्या है। क्या शिक्षा का वास्तविक स्वरूप यह है कि बच्चे को पढ़ा के नौकरी कराना, या शिक्षा का यह स्वरूप है कि बच्चे के अंदर एक इंसानियत लगाना, एक नैतिकता का विकास करना। तो हम वास्तविक शिक्षा के महत्व को समझेंगे।
विभिन्न ये, ये शिक्षा दर्शन के कार्य हैं। विभिन्न दार्शनिक दृष्टिकोण के आधार पर विकसित शिक्षा के उद्देश्यों की व्याख्या करना और समाज एवं राष्ट्र विशेष को अपनी शिक्षा के उद्देश्य उद्देश्य निश्चित करने में सहायता करना। एक देश के लिए शिक्षा का क्या उद्देश्य होना चाहिए, इसका निर्धारण करना। विभिन्न दार्शनिक दृष्टिकोणों के आधार पर विकसित शिक्षा पाठ्यचर्याओं की व्याख्या करना और समाज एवं राष्ट्र विशेष को अपनी शिक्षा पाठ्यचर्या के निर्माण में सहायता करना। आपको एक ऐसा शिक्षा पाठ्यचर्या बनाना है, एक अच्छा पाठ्यक्रम बनाना है जो समाज और देश की क्या करे, भलाई करे। तो ये कब संभव होगा? जब आप शिक्षा में दार्शनिक विचार करेंगे। इसी पॉइंट से आपको लिखना है। विभिन्न दार्शनिक दृष्टिकोणों के आधार पर विकसित शिक्षण विधियों, कहने का मतलब यही है दोस्तों कि आपको ये भी तो देखना है कि किस मेथड से हमको पढ़ाना है। पहले क्या थी, पहले शिक्षक केंद्रित शिक्षा होती थी, अभी क्या है, बाल केंद्रित शिक्षा हो गई। मतलब क्यों? क्योंकि आप देखेंगे पहले के जो बच्चे, मतलब जो स्टूडेंट होते थे वो बड़ी कक्षा, मतलब बड़े उम्र हो जाते थे, बहुत बड़े बड़े होकर तब जाके टेंथ में जाते थे। आजकल छोटे छोटे बच्चे टेंथ में जाते हैं। तो पहले आप दंड दे सकते थे क्योंकि उन, वो शारीरिक रूप से मजबूत थे, लेकिन आजकल के बच्चों को आप दंड नहीं दे सकते। आप उनको खिला के, you know, T L M teaching learning material से आपको पढ़ाना है, आपको करके सीखना है ना, क्रिया और प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत करके सीखने पे बल देना है। तो ये नए नए क्या आ गया, प्रयोग होने लगे। ये क्यों संभव होगा? जब आपने दार्शनिक विचार किया शिक्षा में तब जाके। तो क्या हुआ भाई, आप उपयुक्त शिक्षण विधि का चयन करेंगे कब? जब आप दार्शनिक रूप से इसमें देखेंगे। शिक्षा दर्शन क्या करा था भाई, शिक्षा दर्शन का एक कार्य यह है कि उपयुक्त आप शिक्षण विधि आप प्रोवाइड कराते हैं, आप एक देते हैं शिक्षक को, अध्यापक को। चलिए और देख लेते हैं। विभिन्न दार्शनिक दृष्टिकोण के आधार पर विकसित शिक्षा के क्षेत्र में अनुशासन के स्वरूप की व्याख्या, किस प्रकार से अनुशासन होना चाहिए, उसके वास्तविक स्वरूप में परिचित करना और शिक्षा के क्षेत्र में अनुशासन स्थापित करने की उपयुक्त विधियों से संबंधित लोगों को परिचित कराना। जो भी शिक्षा संबंधित अनुशासन है दोस्तों, जो भी शिक्षा के क्षेत्र में अनुशासन है, उसकी व्याख्या करना और लोगों को समझाना कि ये क्यों जरूरी है। ठीक है, चलिए विभिन्न दार्शनिक दृष्टिकोण के आधार पर शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षकों एवं शिक्षार्थियों के स्वरूप की व्याख्या करना, शिक्षक का क्या योगदान है, शिक्षक का क्या कार्य है, शिक्षार्थी का क्या कार्य है, ये सारी चीज़ें बताना दोस्तों। उन्हें अपने अपने कर्तव्यों से परिचित कराना। विभिन्न दार्शनिक दृष्टिकोण के आधार पर शिक्षा की अन्य समस्याओं के हल प्रस्तुत करना और संबंधित लोगों को उपयुक्त हल, हल के चयन करने में सहायता करना। जो भी अन्य शिक्षा संबंधी समस्याएं हैं उसका क्या करना भाई, उसका हल करना। तो यहाँ पे आपने देखा कि शिक्षा दर्शन के क्या-क्या कार्य होते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हम यहाँ पे आप देखने जाएंगे, वो है दोस्तों शिक्षा और दर्शन के संबंध। शिक्षा और आपस में दर्शन में संबंध कैसे, क्योंकि कई बार ना पर्टिकुलर ऐसे सवाल आपसे पूछ देगा कि व्याख्या करिए कि शिक्षा और दर्शन एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। इस तरीके से आपसे सवाल पूछ देगा तो आप कैसे जवाब देंगे, आइए ज़रा उसको देखते हैं।
दोस्तों शिक्षा और दर्शन के संबंध को हम यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए पहले मैंने आपको बताया कि दर्शन क्या है भाई। दर्शन जीवन के वास्तविक लक्ष्य का निर्धारण करता है। आपने दर्शन से सोचा कि हमारे जीवन का क्या लक्ष्य होना चाहिए, क्या उद्देश्य होना चाहिए।
अब शिक्षा क्या करेगा भाई, उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उचित मार्ग आपको दिखाएगा, ठीक है। तो शिक्षा और दर्शन में इस तरीके के संबंध से आपको बना के लिखना है। दर्शन क्या है भाई, हमारे जीवन का लक्ष्य निर्धारित करता है और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए शिक्षा क्या करता है, मार्ग प्रदर्शित करता है, मार्ग दिखाता है। दर्शन शिक्षा को प्रभावित करता है और शिक्षा भी दर्शन दार्शनिक दृष्टिकोण पर नियंत्रण रखता है, मतलब दोनों एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। पैट्रिज के शब्दों में गंभीर अर्थ में यह कहना बिल्कुल उचित है, जिस प्रकार शिक्षा दर्शन पर आधारित है उसी प्रकार दर्शन शिक्षा पर आधारित है। तो ये दोनों एक दूसरे पर आधारित है। कैसे भाई? दर्शन हमें बताएगा कि हमें हमें क्या प्राप्त करना है, हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है और उस उद्देश्य को प्राप्त कैसे करेंगे, शिक्षा के द्वारा प्राप्त करेंगे। अब देखिए, प्रत्येक समाज के महान जो दार्शनिक रहे हैं, Plato, Socrates, Locke, Comenius, Rousseau, Mahatma Gandhi ji, Tagore, ये सभी जो थे भाई, सभी दार्शनिकों को अपने अपने दर्शन को क्रियात्मक अथवा व्यवहारिक रूप देने के लिए शिक्षा का सहारा लेना पड़ा। जैसे उनकी जो सोच थी, उनकी जो दर्शन थी, उनकी जो शिक्षा थी, उनकी जो जो जीवन का उद्देश्य था, वो लोगों को व्यवहारिक रूप में लोगों तक पहुंचाने के लिए उनको शिक्षा का ही सहारा लेना पड़ा। शिक्षा के माध्यम से ही लोगों के जीवन में उन्होंने ये पहुंचाया, अपनी बातें रखी। शिक्षा सैद्धांतिक को मतलब जो जो शिक्षा है ना, वो दर्शन का जो कॉन्सेप्ट है, सिद्धांत है, उसको व्यवहार में बदल देता है, व्यवहारिक रूप प्रदान करता है। शिक्षा सैद्धांतिक मतलब दर्शन के सैद्धांतिक को व्यवहारिकता में परिवर्तित करता है। शिक्षा का कार्य क्योंकि व्यक्ति के जीवन में परिवर्तन लाना है, इसीलिए एडम्स का यह कथन सही है कि शिक्षा दर्शन का गत्यात्मक पहलू है। ठीक है, गत्यात्मक पहलू है शिक्षा किसका, दर्शन का। दर्शन हमारी विचारधारा, हमारी सोच है, उसको गति कौन देता है, शिक्षा देता है। शिक्षा शास्त्रियों के सम्मुख समय समय पर अध्यापन के समय अनेक समस्याएं जन्म लेती हैं, वह इन्हें सुलझाने के लिए दार्शनिकों का सहारा ढूंढते हैं और तब दार्शनिक नए शिक्षा दर्शन का जन्म देते हैं। जैसे जैसे नई नई समस्याएं आएंगी तो हम क्या करेंगे, दर्शन का सहारा लेंगे और जो दार्शनिक होगा वह एक नई शिक्षा नीति, नई शिक्षा विधि, नई शिक्षा के कॉन्सेप्ट का जन्म लेगा, नई शिक्षा दर्शन का जन्म लेगा। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं दोस्तों, शिक्षा और दर्शन में क्या है, घनिष्ठ संबंध है, एक के बिना दूसरा नहीं चल सकता। जहाँ दर्शन शिक्षा का लक्ष्य निर्धारित करता है, वहीं शिक्षा दोस्तों उस लक्ष्य को प्राप्त करने का मार्ग देता है। जहाँ दर्शन क्या है भाई, दर्शन आपको एक सोच देता है, उस सोच को व्यवहारिकता कौन देता है भाई, शिक्षा देता है। शिक्षा क्या है, दर्शन का गत्यात्मक पहलू है, गत्यात्मक पक्ष है। चलिए, इसी प्रकार रॉस के शब्दों में दर्शन और शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलू के समान है। दर्शन जीवन का विचारात्मक पक्ष है और शिक्षा क्रियात्मक पक्ष है या गतिशील पक्ष है। दर्शन द्वारा शिक्षा के उद्देश्य तथा पाठ्यक्रम का निर्धारित किया जाता है, जबकि शिक्षा के द्वारा उनको व्यवहारिक रूप में दिया जाता है। तो इस प्रकार से आप लिखेंगे शिक्षा और दर्शन में क्या संबंध है, शिक्षा और दर्शन। दोस्तों इसी से संबंधित कम से कम आपको एक सवाल जरूर देखने को मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए सहायक होगा और अगर आपसे इस तरीके के सवाल पूछता है तो आप आसानी से लिख सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आ, हमने देखा शिक्षा दर्शन के बारे में जाना, शिक्षा दर्शन की अर्थ, शिक्षा दर्शन की परिभाषा, शिक्षा और दर्शन में संबंध, शिक्षा दर्शन के कार्य को समझा। यहाँ से आपको एक सवाल देखने को डेफिनेटली मिलेगा।
और अगर आपसे एग्जाम में पूछता है तो कुछ इस तरीके से अपने शब्दों में बना के लिखिएगा। समझने की कोशिश करिए, अपने शब्दों में बना के लिखने की कोशिश करिए, कॉन्सेप्ट यही है। बाकी हम अगले वीडियो में तीनों जो हमारे प्रमुख शिक्षा शास्त्री रहे हैं, जो हमारे दा-, दार्शनिक विचारक रहे हैं, महात्मा गांधी जी, रविन्द्रनाथ टैगोर जी, स्वामी विवेकानंद जी, इन तीन लोगों को हम अगले वीडियो में देखेंगे। डिस्क्रिप्शन एक बार जरूर चेक करिएगा, डिस्क्रिप्शन आपके लिए बहुत सहायक होगा। वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट का पहला भी मैं कमेंट वो पिन कर दूंगा, जहाँ से आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मुझे दीजिए इजाज़त। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट पे अपनी प्रतिक्रिया राय जरूर दीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होती है आपके कमेंट सुनकर, ठीक है। तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं जुड़े तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों तक, खास तौर पे अपने कॉलेज ग्रुप में जरूर शेयर कर दीजिएगा। इसका पीडीएफ दोस्तों, इसका पीडीएफ मैं अपने WhatsApp group पे शेयर कर दूंगा। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है WhatsApp group का, वहाँ से आप हमें संपर्क कर सकते हैं। आप हमें Instagram पे भी संपर्क कर सकते हैं, वहाँ पे आप मुझे जीमेल आईडी दीजिएगा, मैं आपको वहाँ पे पोस्ट कर दूंगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, अपना खूब ख्याल रखिए, मेरी दुआएं आपके साथ है। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।